आज का जो मैं नाश्ता बना रही हूँ बचे हुए चावल का है अगर हम जब चावल बनाते हैं तो बच जाते हैं तो उनका कुछ नुकुछ बनाने का मन करता है तो आज मैंने वही चावल लिए हैं बच गए थे तो उसमें मैंने लंबे लंबे प्यास पतले काटके और वो मैं 3-4 चमज भर के छोटी और मैं बेसन डाल रही हूँ यह देखे आप चाहे तो इधर मेदा भी यूज़ कर सकते हैं यह बेसन की जगें पर और यह मैंने थोड़ी सी मेथी ली है बारी कटी हुई वो मैंने इसमें डाल दी है और यह हरा धनिया है इधर आप इसमें पालक भ अभी मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर नहीं डाल रही हूँ मैंने तीखा वाला हरा मिर्च का पेस्ट लिया है वो मैंने इसमें डाल दिया है और स्वात के हिसाब से इसमें नमक डाल रही हूँ मैं तो नमक थोड़ा कम लगा था तो मैंने ओर डाला थोड़ा सा अभी इसक पाउल में ले लिया ये और अभी मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको थोड़ा गीला करूंगी थोड़ा सा ही पानी डालना है ज्यादा गीला नहीं करना अगर ज्यादा गीला करेंगे तो हम भजिया जैसे बना लेंगे तो आप चाहे तो इसमें बहुत सारी वेजिट दे रही हूं ये देखिए इसे ये मैं इनको अच्छे से ऐसा शेप दे रही हूं ये खाने में तो बहुत ज्यादा टेस्टी है फ्रेंड्स बढ़ने के बाद तो ये बहुत ही ज्यादा इनका लुक अच्छा दिखता है और खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी है तो कभी आ मैंने तीन पिस डाल दिये जितना मेरे कड़ाई में जगे थी उतना तो ये अभी मैं इसको पलट रही हूं एक दो मिनट रहने देने का डालने के बाद फिर इनको पलटने का साइड इनका चेंज करेंगे ये देखिए मेडियम टू स्लो आज पर हमको इनको कुक ये करना है फ आदा निंबू का रस मैने ढाला था वो मुझसे इसकीप हो गया है मैं दिखा नहीं पाई आपको वीडियो में तो निंबू का रस डालेंगे न उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है थोड़ा खटा सा टेस्ट आता है चट पटा सा तो ये देखिए मैंने बना लिये है आ अभी दूसरे वेच का भी मैं इसमें डाल रही हूँ तो इनको भी हमको अच्छे से फ्राय कर लेना है ज्यादा तेज आच नहीं रखनी है ज्यादा तेज आच रखेंगे तो ये अंदर से कच्छे रह जाएंगे और उपर से कड़क हो जाएंगे इसके लिए ज्यादा तेज आच पर नहीं हमको पकाना है इनको तो ये देखिए ये हो चुके हैं अभी मैं इनको भी निकाल लूँगी अगर आप लोग को मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्स्राइब कीजे प्लीज तो मुझे थोड़ा ऐसा मोटिवेशन मिलेगा कि हाँ रेसिपी अच्छी लग रही है तो बनाने में अच्छा लगता है ये देखिए फ्रेंड्स मैंने इस तरह से इसको डेकोरेट किया है ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है अगर चावल बच जाते हैं तो अच्छा रहता है कि कुछ हम अच्छा यूज कर लें तो ये देखिए मैं आपको तोड़के दिखा रहे हूँ बहुत ज़्यादा इसका टेस्ट है सोस के साथ यहरी चटनी दही किसी के भी साथ चाय के साथ आप सुवश शाम कभी भी बना के खाईए